हरे कृष्णा। बहुत बार ये प्रश्न आता है कि राम जी ने अपनी पत्नी सीता देवी का त्याग क्यों किया, सिर्फ एक धोबी के दोष लगाने मात्र से। एक दिन उस धोबी की पत्नी रात्रि के समय अपने घर पर वापस नहीं आई और अगले दिन उस धोबी ने बोला कि मैं राम नहीं हूँ जो अपनी पत्नी को इतने दिन बाहर रहने के बाद भी अपने घर पर वापस रख लूँ। तो एक धोबी के ऐसा दोष लगाने से राम जी ने अपनी पत्नी को त्याग क्यों दिया? ये बात सिर्फ ये नहीं है कि एक धोबी ने दोष लगाया, बात ये है कि ये बात इतनी साधारण हो गई थी कि एक धोबी ने भी दोष लगाया। जैसे अगर गली मोहल्ले चलते हर कोई व्यक्ति इस तरह की बात करने लगे, आप अपने घर के सामने पहुंचो, अपने घर के अंदर प्रवेश करने लगो और घर का चौकीदार भी बोले, अरे साहब आपको ऐसा नहीं करना चाहिए था। तो बात इतनी साधारण हो जाए कि एक साधारण नौकर तक ये बोल दे। तो अयोध्या में ये बात कॉमन हो गई थी कि एक धोबी तक ने ये दोष लगाया। और राम जी को जब इस बात का पता चला तो उन्हें बड़ा दुख हुआ कि इस राज्य की महारानी के बारे में लोग किस तरह की बात कर रहे हैं। तो उन्होंने सोचा कि ये राज्य, ये अयोध्या अभी सीता के रहने के लायक नहीं रही। उन्होंने ये नहीं सोचा कि सीता अयोध्या में रहने के लायक नहीं रही। राम जी ने सोचा अभी अयोध्या सीता जी के रहने के लायक नहीं रही। क्यों? क्योंकि सीता जी गर्भवती हैं और इस गर्भावस्था में अगर उन्हें इस तरह की बातों का पता चलेगा तो उनके मन को संताप होगा, उनको बहुत दुख होगा जो उनके गर्भावस्था के लिए अच्छा नहीं है। और उनके गर्भ में जो बालक हैं वो किसी साधारण बालक को जन्म नहीं देने वाली, वो सूर्यवंशी को, रघुकुल वंशी को जन्म देने वाली हैं। तो जो बच्चा उनके गर्भ के अंदर है, उस गर्भकाल में जब उनका यहाँ का वातावरण ऐसा होगा तो उस बालक के ऊपर क्या प्रभाव पड़ेगा और वो बालक आगे चलकर प्रजापालक कैसे बन पाएगा? क्योंकि जब उस बालक को पता चलेगा कि मेरी माता के बारे में यहाँ पर इस तरह की बातें होती थी, तो उस बालक पर क्या प्रभाव पड़ेगा, उस बालक के ऊपर अपनी प्रजा के बारे में क्या विचार आएंगे। तो राम जी ने सोचा अभी ये अयोध्या जो है वो सीता जी के रहने के लायक नहीं रही। सीता जी को तो एक ऐसा स्थान चाहिए जहाँ पर उनको आश्रय मिल सके, जहाँ पर उनको विश्राम मिल सके। तो उनको अयोध्या नगर की नहीं, किसी आश्रम की आवश्यकता है।
तो इसलिए राम जी ने, उन्होंने स्वयं ये विचार किया कि मैं और सीता हम स्वयं ये राज्य त्याग कर वन में चले जाएंगे। तो राम जी ने यहाँ तक कि भरत जी को बुलाकर, लक्ष्मण शत्रुघ्न को बुलाकर उनको ये प्रपोजल दिया कि आप इस राज्य का कार्यभार संभालिए। भरत जी को कहा कि आप राजा बनिए और मैं ये राज्य त्याग कर जाना चाहता हूँ। पर भरत जी, लक्ष्मण जी, शत्रुघ्न जी, किन्हीं ने उनकी बात नहीं सुनी। तो राम जी क्या हैं? राम जी हैं मर्यादा पुरुषोत्तम। तो वो एक मर्यादा पुरुषोत्तम, एक आइडियल किंग हैं और एक राजा के लिए अपनी प्रजा का पालन करना वो परम कर्तव्य है। अपनी प्रजा के सुख को, उनके हित को देखना वो अधिक आवश्यक है अपने सुख से भी बढ़कर। तो इसलिए राम जी ने लक्ष्मण जी को बुलाकर सीता जी को वन में छोड़कर आने का आग्रह किया। तो इसलिए सीता जी को वाल्मीकि जी के आश्रम के पास छोड़ा गया। देखिए, त्याग करना तब होता है जब आप किसी व्यक्ति का देखभाल करना बंद कर दें, उनके बारे में सोचना बंद कर दें। तो राम जी ने सीता जी का देखभाल करना बंद नहीं किया, उनको वाल्मीकि जी के आश्रम में भेजा गया, क्योंकि वाल्मीकि जी का जो आश्रम है वो भी क्या है, वो राज्य की सीमाओं के अंदर है। तो इनडायरेक्टली रूप से राम जी ही पालन कर रहे हैं। और सीता जी को वन में भेजने के बाद ऐसा नहीं है कि राम जी अपने राज्य में, अपने महल में सुखपूर्वक निवास कर रहे हैं। वो किस तरह से निवास करते हैं? अपने महल के अंदर एक त्यागी व्यक्ति की तरह, एक वनवासी व्यक्ति की तरह, जमीन के ऊपर घास का बिछौना लगाकर। और राम जी ने ऐसा नहीं है कि आगे चलकर कुछ बहुत सारे विवाह किए, उन्होंने किसी और स्त्री से विवाह नहीं किया। यहाँ तक कि उनको उनके सभी मंत्रिमंडल ने, गुरुजनों ने बोला कि आप किसी अन्य राजकुमारी से विवाह कीजिए, पर राम जी ने किसी के साथ विवाह नहीं किया। सिर्फ सीता जी को याद करते हुए उन्होंने अपना राज्यकाल संभाला। तो ये बात पूरी तरह से मिथ्य है या गलत दोष है कि राम जी ने अपनी पत्नी सीता देवी का त्याग किया। उन्होंने सिर्फ उनका स्थानांतरण किया कि अयोध्या अब सीता जी के रहने के लायक नहीं रही। तो हमें बातों को, लीलाओं को अच्छे प्रकार से आचार्य जनों के माध्यम से इनको समझना चाहिए। जय श्री राम।
ऐसे ही और भक्तिमय कार्यक्रमों के लिए देखिए Hare Krishna television और इसे प्राप्त करने के लिए आप अपने केबल अथवा डीटीएच ऑपरेटर से संपर्क करें तथा और अधिक जानकारी के लिए आज ही डायल करें seven triple six eight three nine eight three nine.